गैरतगंज से हमारे संवाददाता राकेश गौर की स्पेशल रिपोर्ट। चार जून की कड़ी मेहनत से कमाया पैसा ले उड़े चोर। अति निर्धन पैंसठ वर्षीय वृद्ध महिला के कच्चे मकान में हुई घटना। पीतल के बर्तन सहित चांदी के जेवर चोरी। गैरतगंज से हमारे संवाददाता राकेश गौर की रिपोर्ट। नगर के वार्ड नंबर छह बगीचा मोहल्ला में रहने वाली पैंसठ वर्षीय वृद्ध महिला सूरजबाई के कच्चे टूटे फूटे मकान में रात्रि में चोरों ने धावा बोल दिया और वृद्ध महिला द्वारा खेतों पर मजदूरी कर चार जून की कड़ी मेहनत से कमाया गया पैसा घर से रखा पैसा चोर उड़ाकर ले गए। वहीं घर में रखे पीतल के बर्तन, चांदी के जेवर को भी चोर अपने साथ ले गए। घटना तब घटित हुई जब महिला रात्रि में अपने ही पास में एक घर में रहने वाली अपनी पुत्री के घर चली गई थी। सूना घर देखकर अज्ञात चोरों ने घटना को अंजाम दे दिया। इस घटना के बाद वृद्ध महिला का रो रो कर बुरा हाल है। इस घटनाक्रम के बाद महिला ने अपने परिजनों के साथ गैरतगंज थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई। इस घटनाक्रम में यदि मानवीयता दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो ये चोरी महज पांच हजार रुपए नगद, कुछ पीतल के बर्तन, कुछ चांदी के आभूषणों की नहीं है। इस चोरी के बाद अति गरीबी में अकेले जीवन यापन कर रही उक्त महिला की मानो बरसों की जमा पूंजी सारी जिंदगी की चोर अपने साथ उड़ा ले गया। पूंजीपतियों को यह चोरी हो जाने की बात अपनी व्यवस्था चंद दिनों में कर लेता है, पर उक्त वृद्ध महिला सूरजबाई को फिर कड़ी धूप में दूसरी जगह मेहनत मजदूरी कर घर के खर्चों के साथ बचत का पैसा जोड़ना होगा, अपने लिए आभूषण लेने होंगे, घर पर मेहमान आ जाएं तो उसके लिए अच्छे बर्तन की व्यवस्था करनी होगी। वृद्ध महिला सूरजबाई के घर चोरी की घटना के बारे में किसी को खबर नहीं, परिजनों ने अपने हाल पर छोड़ दिया। जब किसी ने महिला के दर्द को नहीं समझा तब अपनों को अकेला और ठगा सा महसूस होकर रोने लगी। लगातार आंसुओं की धार का टूटने का मुझसे रहा नहीं गया और मैंने उक्त महिला को शांत रहने एवं पूरे घटनाक्रम को बताने को कहा। तब कहीं जाकर उक्त महिला ने बड़े ही मार्मिक ढंग से मुझे पूरा घटनाक्रम बताया। उन्होंने यह भी बताया कि थाने में रिपोर्ट करने गई थी तो आवेदन तहसील में बनवाने के बाद।
मानवता के नाते जब जैसे पता लगा कि यहाँ पे कल इनके साथ ऐसी ऐसी घटना हुई है तो उस घटना का बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ और जब इनसे आकर मिले तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई। और इनकी जहाँ तक है जो परेशानी है, कहीं ना कहीं किसी न किसी हद तक वो परेशानी कम हुई और एक अच्छा और मानवता का अच्छा परिचय दिया है। उसके लिए।
क्या नाम भैया?
मैं राकेश गौर, जर्नलिस्ट हूँ यहाँ पर।
जी। क्या घटनाक्रम ये पूरा रहा दो दिन का?
यहाँ पर मैंने कल देखा कि एक वृद्ध महिला हैं, वार्ड नंबर छः में रहती हैं, उनके यहाँ चोरी का चोरी हो गई थी और वो बहुत तेज़ तेज़ रो रही थी। तो मैंने उनको देखा तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ, तो उन्होंने मुझे बताया कि उनके यहाँ चोरी हो गई और जो उन्होंने जमा पूंजी एक या दो साल में इकट्ठी की थी मेहनत मजदूरी करके, उसको चोर चुरा के ले गए। लगभग पाँच हज़ार की राशि थी और कुछ बर्तन और कुछ उनके गहने।
जी। जी।
इसके बाद मेरे अंदर अंतरात्मा ने ये बोला कि इनकी किसी भी तरह से मदद की जाए। मैंने सोशल मीडिया का इसमें सहारा लिया, उसमें मैंने लोगों को मदद के लिए आग्रह किया, लोग आगे आए और उन्होंने इनके लिए मदद की, आर्थिक रूप से ही मदद की। कुछ लोग कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने उनको आभूषणों की भी डिमांड की है, तो वो कुछ दिनों में उपलब्ध करा देंगे और सभी लोगों का भरपूर सहयोग मिला और के जितने भी लोगों ने इनका सहयोग किया उनके लिए धन्यवाद।
पाँव पाल धरी थी डिब्बा में बेलेगा कोई। पाँच हज़ार रुपया धरे थे बेलेगा कोई। पीतल के बर्तन बाड़े थे।
अकेली रहे थे?
अकेली रहे तो कोई नहीं तो लड़की घर जाकर सो गई थी सुने आते कोई नहीं है। अकेली हूँ वो कोई सहारा नहीं है भैया।
पैसा कहाँ से आए थे पाँच हज़ार?
पाँच हज़ार रुपये भाई डिब्बा में धरे थे भाई पायल धरे थे पाँच हज़ार।
कहाँ से आए थे वे? कितने से आए थे पाँच हज़ार? कौन न दिए थे?
जे कोई ने नहीं चना या चना मुसुर सोयाबीन काटो बेटा। सुबह बचा ला सरकारी पैसा मिलता है सरकारी पैसे मिलते हैं तो सौ सौ दो दो सौ बेच के ज़ोर ज़ोर के डालत रहे तो साल दो साल के आते हाँ साल दो साल तो कहूँ दो सौ होगा बेदादा कहूँ सौ होगा बेदादा।
तो रात में घुस गए थे चोर?
ऐसे धरे पीतल को बर्तन का चू नहीं है।
और का बर्तन भी ले गए? बाकी पहले भी कोई कछु ले जात गो?
पहले भी सब मेरे कपड़ा हेरा गए साड़ियाँ हेरा गई पन्नी लाई जो चारा तो पन्नी लाई मेरी पन्नी हेरा गई फिर लाइट नहीं थी मैं डोरी ले आई छतरी ले आई। राजन सर कही के डार दे तो बेन नहीं डार पाई तो जहाँ डार नहीं तो वे भी चले गए हर चीज़ हेरा जाते लोग आके बैठ जाते।
गोटेगांव से हमारे संवाददाता आशीष साहू की रिपोर्ट। मां नर्मदा के लिए एक दिवसीय सांकेतिक धरना। मध्य प्रदेश की जीवनदायिनी मां नर्मदा जिस तरह से उत्खनन किया जा रहा है वह काफी चिंताजनक है। यदि मां नर्मदा का उत्खनन बंद नहीं हुआ तो ऐसा लग रहा है कि मानो हमारी आने वाली पीढ़ियों को मां नर्मदा के दर्शन नसीब नहीं होंगे। जब लाखों श्रद्धालु नर्मदा जन्मोत्सव पर घाट घाट जाकर अपनी सुख समृद्धि के लिए पूजा अर्चना कर रहे थे, तब नरसिंहपुर जिले के नागरिक उपभोक्ता मार्गदर्शक मंच युवा प्रकोष्ठ नरसिंहपुर के बैनर तले सामाजिक कार्यकर्ताओं व पत्रकारों ने मिलकर एक दिवसीय सांकेतिक धरना दिया, जिसमें सामाजिक कार्यकर्ता अभय बानगी उपवास पर बैठे व सभी लोगों ने मिलकर मुख्यमंत्री कमलनाथ के नाम अनुविभागीय अधिकारी राजस्व नरसिंहपुर जिले को लिखित ज्ञापन देकर सरकार से मांग की कि जल्दी ही मां नर्मदा का उत्खनन कर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया जाए। जो भी मां नर्मदा का उत्खनन करते पाया जाए उसे धारा 307 का प्रकरण।
दर्ज किया जाए, उसके वाहन को राजसात किया जाए। अगर जल्द घोषणा नहीं की जाती है तो नरसिंहपुर से मां नर्मदा के लिए एक बड़ा जन आंदोलन की शुरुआत की जाएगी। गोटेगांव से हमारे संवाददाता आशीष साहू की रिपोर्ट। तराना से हमारे संवाददाता कल्याण सिंह तोमर की रिपोर्ट। लोध देव दरबार में बह रही है भक्ति की गंगा। तराना के ग्राम लोध में देव नारायण भगवान के मंदिर में लालबाई फूलबाई माता प्राण प्रतिष्ठा पशुनाथ बाबा महाकाल की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही पंचकुंडीय शिव शक्ति महायज्ञ एवं सतचंडी अनुष्ठान व नानी बाई का मायरा का आयोजन प्रतिदिन किया जा रहा है। यज्ञाचार्य जीवन अग्निहोत्री एवं कथावाचक सुश्री पूनम किशोर नागर द्वारा किया जा रहा है, जो 14 फरवरी तक भंडारे का आयोजन किया जाएगा। आयोजन में भाग लेने व प्रसादी लेने की अपील देव पढ़ियार बंसीलाल विश्वकर्मा समस्त ग्राम वासियों ने की। तराना से हमारे संवाददाता कल्याण सिंह तोमर की रिपोर्ट।